गुड मॉर्निंग प्यारे छात्रों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है PT's IAS ACADEMY की करंट अफेयर की सीरीज में। आज हम आ गए हमारे टेंथ सेशन पर, 24 जून का हमारा ये सेशन है। आप सभी तैयार हैं? आइए आज का काम शुरू करते हैं। आते ही सेशन को लाइक और शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, अपने साथियों को भी साथ में जोड़ें। ये सीरीज जो है सभी के लिए यूजफुल है, खास तौर पर हमारे सिविल सर्विसेज एस्पायरेंट्स के लिए जो अपना समय बचाना चाहते हैं, बहुत कठिन कॉन्सेप्ट्स को सरलता से समझना चाहते हैं, तो आप अपने नोट्स वगैरह बनाते चलिएगा। हालांकि हम पीडीएफ तो डाउनलोड के लिए कमेंट्स में देते ही हैं। एक चीज़ और आपको बता दें, जो पीडीएफ हम आपको लिंक देते हैं, कभी-कभी हमारा वीडियो रिलीज होने के दो चार घंटे बाद वो लिंक एक्टिव होती है, लेकिन वो एक्टिव ज़रूर होगी, तो आप उसको फिर से चेक बैक कर लीजिएगा। Thank you for cooperation. आज का हमारा पहला एडिटोरियल तैयार है, फ्रेंड्स इन नीड। क्या कहता है हिंदू का एडिटर? हिंदू का एडिटर फ्रेंड्स इन नीड में बेसिकली कहता है कि भारत में एक नए राजनीतिक मोर्चे की शुरुआत होती दिख रही है, एकदम बेबी स्टेप्स अभी दिखाई दे रहे हैं। ये इस एडिटोरियल में हम जो कुछ डिस्कस करेंगे वो करंट अफेयर में प्रीलिम में काम आ सकता है। जी एस टू और थ्री में इसके कुछ कॉन्सेप्ट्स होंगे और ऐसे में इससे मिलते जुलते कुछ कॉन्सेप्ट आपको लिखने में मदद कर सकते हैं। शुरू करें। भारत की राजनीतिक सच्चाई ये है कि लोकसभा का चुनाव तो अभी 2024 में होगा, बहुत समय है, और बीजेपी वर्तमान में बहुत स्ट्रांग पोजीशन में खड़ी है। तो कोई भी राजनीतिक अगर गठबंधन होता है पैन इंडिया, आज तो वो बड़ा अनसीजनल है, क्योंकि तीन साल में तो कितना, I mean so much water will flow तो इन द रिवर, इसलिए अभी हम ये कह नहीं सकते कि आज कुछ हो रहा है तो इससे 2024 में परिवर्तन आ जाएगा। ठीक है, राष्ट्र मंच नाम का एक मोर्चा बनाया गया था और वो मोर्चा बनाने वाले थे जो आज तृणमूल कांग्रेस में चले गए, यशवंत सिन्हा, जो पहले बीजेपी में अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार में फाइनेंस मिनिस्टर हुआ करते थे। मैं आपके साथ 1999 और 2000 की बात कर रहा हूं दोस्तों। तो आज जो हो रहा है राष्ट्रमंच का, इसको कहते हैं एक्सप्लोरेटरी पॉलिटिक्स, यानी संभावनाएं तलाशती हुई राजनीति। और बहुत सी पार्टियां ये सोच रही हैं कि हम राष्ट्रीय स्तर पर बीजेपी का विकल्प शायद बना दें। फिर उसमें समाजवादी पार्टी है, नेशनलिस्ट कांग्रेस पार्टी है, आम आदमी है, सीपीआई मार्क्सिस्ट है, सीपीआई है, नेशनल कॉन्फ्रेंस है, तृणमूल कांग्रेस है। अब क्योंकि 80 साल के सबसे ज़बरदस्त अनुभवी शरद पवार जी, जिनकी एमवीए सरकार भी महाराष्ट्र में चल रही है, वो इससे जुड़े हैं, इसलिए कोई भी इसको हल्के पतले में नहीं ले रहा है। समझ गए मेरी बात बेटा? बीजेपी का राष्ट्रीय वैचारिक प्रतिद्वंद्वी तो एक ही है और वो है कांग्रेस। और बीजेपी स्थानीय स्तर पर, राज्य स्तरीय स्तर पर जहां जहां चुनावों में पराजय का मुंह देखा है, वो कांग्रेस के हाथों थोड़ा कम देखा है और स्थानीय पार्टियों के हाथों, तो वो तमिलनाडु की द्रविड़ मुनेत्र कड़गम हो, पश्चिम बंगाल की तृणमूल हो या केरल की लेफ्ट फ्रंट की सरकार हो, तो ये दोनों में फर्क है। तो हमें बताइएगा दोस्तों कि ये जो तीन राज्य हैं, केरल, तमिलनाडु और पश्चिम बंगाल, तीनों की राजनीति की एक-एक विशेषता कमेंट थ्रेड में जरूर शेयर कीजिएगा। Reason the Congress is not really doing well nationally, politically and electorally, वो इसलिए कि उनके जो नेता हैं राहुल गांधी, उन्होंने बीजेपी के खिलाफ एक बड़ा प्रिंसिपल्ड स्टैंड कंसिस्टेंटली लिया हुआ है, लेकिन खुद उनकी पार्टी में लीडरशिप को लेके वही कदम पीछे खींच लेते हैं और इसलिए पोजीशन बहुत वीक हो जाती है। पवार साहब काफ़ी सीनियर हो चुके हैं और ये सभी जानते हैं कि कांग्रेस के बिना कोई पैन इंडिया ऑल्टरनेटिव तो बनेगा नहीं, तो उसको तो जोड़ना पड़ेगा, लेकिन क्या स्मॉलर पार्टीज के साथ इंगेजमेंट होगा, ये एक सवाल है। बहुत सी स्मॉलर पार्टीज आपस में ही काफ़ी कम्पीट करती हैं। कुछ क्षेत्रीय पार्टियां जो हैं, तेलंगाना का टीआरएस हो गया, आंध्र का वाईएसआरसीपी हो गया, ओडिशा का बीजू जनता दल हो गया, वो बड़ा फूंक फूंक के राष्ट्रीय राजनीति पर कुछ भी बोलते हैं या कदम उठाते हैं, क्योंकि उनको पता है कि उसमें पलटवार में उनका नुकसान बहुत हो सकता है। तो आपने हाल ही में सुना होगा आंध्र प्रदेश के चीफ मिनिस्टर और भारत के वर्तमान चीफ जस्टिस को लेकर एक बहुत बड़ा कंट्रोवर्सी छिड़ गई थी। सुना है उस बारे में, क्या थी वो कंट्रोवर्सी बताइएगा, हिंदू में कवर भी हुई थी अच्छे से। तो राजनीति जो होती है ना दोस्तों, it is about circumstances shaping actions, यानी परिस्थितियां ही आपके डिसीजंस को तय करती हैं। और बहुत सारे सात साल के इश्यूज अब इकट्ठे हो गए हैं जिनको शायद राजनीति में एक नई अप्रोच की जरूरत है, ऐसा कई लोग मान रहे हैं, ये इसमें समझाया गया। तो सरल एडिटोरियल था। चैलेंज यही है कि राष्ट्र, अब आपको पैन इंडिया एक पूरा का पूरा चैलेंज अगर खड़ा करना है 2024 में, तो आपको स्टेट लेवल के जितने विजेता हैं उनको जोड़कर एक कॉम्प्रिहेंसिव पिच बनानी पड़ेगी कि हर कोई उसके साथ जुड़े और देश के लोगों को वो बात समझ में आए। तो इसकी क्विक समरी कमेंट थ्रेड में निकालिएगा। मजा आया आपको तो आज का दूसरा एडिट तैयार है। America and Iran must engage and resolve. तो आज दुनिया की आवश्यकता यह है कि यूएस और ईरान आपस में लड़ाई झगड़ा माफ करके US and Iran should engage with each other. इसमें जो कॉन्सेप्ट दिए हैं दोस्तों, प्रीलिम्स के लिए, जीएस थ्री के लिए, एसए के लिए काम आएंगे, ठीक है। आपको ये टैगिंग से फायदा होगा, इसलिए कृपया इसको सीरियसली कीजिएगा। अमेरिका ने हाल ही में काम किया कि उसने काफ़ी सारी ईरान से जुड़ी हुई वेबसाइटों को ब्लॉक किया है और ये बोला है कि ये लोग कंटिन्यूअसली डिसइंफॉर्मेशन स्प्रेड कर रहे हैं। दोस्तों मैं आपसे अगला सवाल पूछ रहा हूं, कमेंट थ्रेड में जवाब दीजिए। What is the difference between disinformation and misinformation? दो अलग-अलग चीजें होती हैं, तो मुझे आप अच्छे से इसके बीच का अंतर कमेंट थ्रेड में समझाइए। The difference between disinformation and misinformation. तो दोस्तों इसके ऊपर आरोप लगा इन साइटों पर, जिसमें ईरान का जो राज, अ, सरकार का ही ओनरशिप का प्रेस टीवी है उसको भी ब्लॉक कर दिया अमेरिका ने। तो ये देख के लोग बोल रहे हैं कि भाई एक तरफ अमेरिका जो है वो जो न्यूक्लियर डील डोनाल्ड ट्रंप ने सिंक कर दी थी, joint comprehensive plan of action, America को पुल आउट करके, क्या उस डील को जो बाइडन वाकई में जिंदा कर भी पाएंगे, क्योंकि वो तो ईरान की साइटों को भी ब्लॉक करने में लगे हुए हैं। और ईरान ने बदले में पलटवार करते हुए बोला कि America is muzzling free speech, मतलब ईरान जहां अगर आप मुंह खोलो तो जेल में डाल देते हैं, वो बोल रहा है you have muzzled my free speech. दुनिया में भी एक से एक जोक मारने वालों की कमी नहीं है भाई साहब। द जून 2021 इलेक्शन आप जानते ही हैं, इब्राहिम रईसी साहब वह हार्डलाइन क्लेरिक हैं, मतलब काफ़ी कट्टरपंथी शिया क्लेरिक हैं और वर्तमान में चीफ जस्टिस भी थे, वो राष्ट्रपति बन गए हैं। तो अमेरिका के साथ टेंशन और बढ़ गया है, क्योंकि इसी व्यक्ति को, मिस्टर रईसी को, अमेरिका ने पहले प्रतिबंधित कर दिया था सैंक्शंस लगा के, क्योंकि आज से 20-25 साल पहले राजनीतिक जितने भी कैदी थे उनकी हत्या करने का उन पे आरोप था, मतलब उनको कानूनी रूप से दंडित करके सजाए मौत, तो उसको अमेरिका ने हत्या माना था। वेबसाइटों को ब्लॉक करने से ज़्यादा कुछ होता नहीं है, क्योंकि वो डॉट कॉम या डॉट ओ आर जी हटा के अपने नाम के आगे डॉट ईरान लगा के फिर से शुरू हो जाएंगे, जैसा फार्स ने 2018 में किया था। तो एक्चुअली ये एडिटर कहता है कि अगर आपको डिसइंफॉर्मेशन से लड़ाई लड़नी है तो उसका सही तरीका है कि आप सही इंफॉर्मेशन और इंडिपेंडेंट जर्नलिज्म को सपोर्ट करें, साइटों को ब्लॉक करने से कुछ भी नहीं होगा। बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन की इच्छा तो है कि वो इस JCPOA, क्या फुल फॉर्म है भैया, उसको फिर से रिवाइव कर ले, और उसकी इच्छा ये थी कि ये जो वर्तमान में चुनाव हुआ इसके पहले कर लेते तो हसन रूहानी साहब के रहते ये काम हो जाता, मॉडरेट प्रेसिडेंट थे, लेकिन वैसा हो नहीं पाया। लेकिन अभी भी किसी ने भी इन वियना टॉक्स के सफल नहीं होने से उम्मीद नहीं छोड़ी है। बाइडन एक्चुअली क्या कर रहे हैं, डोनाल्ड ट्रंप साहब ने 4 साल में जो मैक्सिमम प्रेशर पॉलिसी लगा रखी थी कि मैं ईरान को तोड़ दूंगा, ईरान ने बोला we will show maximum restraint, तो डोनाल्ड ट्रंप उसमें फेल हो गए, वो उसको भड़का भी नहीं पाए। इसको अब वो रिवर्स कर रहे हैं। तो वो चाहते हैं प्रेसिडेंट बाइडन कि मैं किसी भी तरह ईरान को अपना न्यूक्लियर बम बनाने से रोक दूं और बदले में, अ, इकोनॉमिक सेक्शन धीरे-धीरे खत्म हो जाएंगे। ईरान भी यही चाहता है, मिस्टर रईसी भी यही चाहते हैं। लेकिन समस्या यह है कि जब से ट्रंप ने अमेरिका को इससे अलग किया, हालांकि जो बाकी के देश थे ना, यूरोपियन यूनियन के देश वगैरह, उन्होंने खुद को इस ईरान डील से अलग नहीं किया था, इसलिए डील कोलैप्स नहीं हुई थी, ये बात आप ध्यान रखिएगा। समस्या ये हुई कि ट्रंप ने जब से अमेरिका को बाहर निकाला, उससे क्या हुआ कि ईरान को एक बहुत अच्छा मौका मिल गया, बहाना मिल गया, तरीका मिल गया कि वो अपने यूरेनियम का संवर्धन करता चला गया, हायर फ्यूल एनरिचमेंट, और सेंट्रीफ्यूज बनाते चला गया, जो कि बम बनाने के लिए ज़रूरी होते हैं। अब अमेरिका ये बोल रहा है कि भाई जो ओरिजिनल शर्तें थी तुम उसी पे वापस आओ। ईरान बोलता है ऐसा कैसे हो सकता, हम तो बहुत आगे निकल आए हैं, छोड़ आए हम वो गलियां। Biden wants talks on Iran regional interventions also. साथ ही साथ अमेरिका, और ये समझदारी का काम कर रहा है, ईरान से बोल रहा है कि तुमने पूरे मिडिल ईस्ट में जो अपने शिया प्रॉक्सीज, अपने खास पट्टे छोड़ रखे हैं यहाँ वहाँ, जो यहाँ वहाँ हिंसा करते रहते हैं, उनको रोको और तुम्हारा मिसाइल प्रोग्राम उस पर बातचीत करो। मिस्टर इब्राहिम रईसी ने बोला है कि इस पर तो बात कुछ भी होगी नहीं, ये तो तुम भूल ही जाओ। तो बाइडन को अब बहुत जल्दी कुछ करना होगा, अगस्त में रईसी साहब सत्ता में कंट्रोल डायरेक्टली ले लें उसके पहले। तो ये कहानी थी प्यारे दोस्तों अमेरिका ईरान के JCPOA डील की। तो आपको क्या लगता है डील होगी नहीं होगी, क्या लगता है आपको, बताइए कमेंट थ्रेड में। और मिडिल ईस्ट में शिया सुन्नी संघर्ष क्या चल रहा है उस पर भी कोई राय रखिए। आज का तीसरा एडिटोरियल बड़ा प्यारा एडिटोरियल लिखा है, सुहासिनी हैदर ने लिखा है, प्रीलिम्स के लिए, जी एस थ्री के लिए, एसए के लिए यूजफुल है, geopolitics shadow on Kashmir policy. Bharat सरकार की कश्मीर नीति पर भू राजनीति का बढ़ता हुआ प्रभाव, और ये भू राजनीति अफगानिस्तान से निकली है जो दरअसल अमेरिका चीन दोनों से कनेक्टेड है। तो प्यारे दोस्तों, अगस्त 2019 में मोदी सरकार ने जम्मू और कश्मीर राज्य का पुनर्गठन कर दिया। आर्टिकल 370 को उन्होंने काफी हद तक टोन डाउन कर दिया, उसको रिस्ट्रक्चर कर दिया। तब यह कहा गया था कि वहां पर आतंकवाद और हिंसा बहुत ज्यादा फैल गई है, पत्थरबाजी फैल गई है, इसको खत्म करेंगे। जून 2021 आते आते दो साल बीत चुके थे। प्रधानमंत्री मोदी और गृह मंत्री अमित शाह ने उस डिसीजन के पीछे के बहुत सारे ऑब्जेक्टिव्स को अब रीथिंक करना शुरू किया है। वो जो डिसीजन लिया गया था ना, तब आपको तीन ऑब्जेक्टिव्स बताए गए थे, मतलब टेरर वायलेंस खत्म करना है, वो तो खैर है ही है। पहला था इन्वेस्टमेंट और डेवलपमेंट कश्मीर में भर भर के लाएंगे। पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर और अक्साई चीन को हम पाकिस्तान और चीन से किसी भी कीमत पर वापस छीन लेंगे, और कश्मीर की राजनीति में जो कुछ परिवारों ने पूरा कब्जा कर लिया और खूब नोट कमाए, इनको हम खत्म कर देंगे और नया कश्मीर बनाएंगे। ये तीन वादे किए गए थे। लेकिन हुआ यह है कि पिछले दो साल का रिकॉर्ड अगर आप देखते हैं तो कश्मीर में परिवर्तन आ नहीं पाया। फिर उसके बाद मार्च 2020 से पैंडेमिक आ गया तो बची खुची कसर पूरी हो गई। टेरर इंसिडेंट्स लगातार बढ़ते जा रहे हैं और कश्मीर के लाखों नागरिकों ने जो व्यक्तिगत रूप से इसकी कीमत चुकाई है, 213 दिनों तक जीरो इंटरनेट, हजारों लोग जेल में, सारे स्कूल बंद, इनकम बुरी तरह गिर गई क्योंकि टूरिज्म गिर गया, तो ये वहां पे स्थानीय स्तर पर बहुत दर्द फैल गया। तो इन्वेस्टर्स कन्विंस नहीं हो पाए। सरकार बोलती है कि हमारे पास 400 मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग तैयार हैं, मतलब एक अनुबंध पत्र तैयार है कि भाई हम आएंगे, पैसा लगाएंगे, हजारों करोड़ लगाएंगे, लेकिन जमीनी स्थिति देख के निवेशक बोलते हैं यार कुछ समय रुक जाते हैं, तो एक्चुअल पैसा नहीं आया। अब कश्मीर को तो छोड़ें, मुख्य भारत में ही अर्थव्यवस्था में इतना डावाडोल चल रहा है, तो कश्मीर में कुछ एकदम क्रांतिकारी होगा इस बात की संभावना आर्थिक रूप से कम है। होम मिनिस्टर अमित शाह साहब ने लोकसभा में कहा था कि हमें चाहे कुछ भी करना पड़े, हम पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर और अक्साई चीन तो ले लेंगे। लेकिन आज ये स्थिति पहले से बहुत बदल गई है, बहुत मुश्किल हो गया है, क्योंकि अप्रैल 2020 से चाइना ने जो लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के ऊपर अचानक से सेना की तैनाती करके कुछ जमीनें हमसे हड़प ली और पीछे हटने को वो तैयार नहीं है, तो भारत के सारे प्रयास की स्टेटस को एंटे हम ले आए वो पूरी तरह से फेल हो गए। चाइना डिसएंगेज कर ही नहीं रहा है। स्टेटस को एंटे का मतलब होता है युद्ध होने से पहले की यथास्थिति, स्टेटस को यानी यथास्थिति, एंटे यानी एंटे बेलम, युद्ध होने से पहले का, समझ में आ गया? स्टेटस को एंटे, एंटे बेलम, बेलम यानी युद्ध, बेलिजरेंट व्यक्ति यानी जो युद्धक व्यक्ति होता है। और भारत अब ये मान चुका है, हमारे तो आर्मी चीफ भी बोल चुके हैं कि देखो भाई ऐसा है कि टू फ्रंट सिचुएशन वाकई में बन सकती है, एक तरफ से पाकिस्तान, एक तरफ से चीन, हम युद्ध की बात कर रहे हैं, टू फ्रंट सिचुएशन, समझ में आ गया? तो भारत के सीडीएस कौन है, नाम बता दो हमें।
अब ये पीओके का जो एक्शन है ये करना इसलिए मुश्किल है क्योंकि पीओके अफगानिस्तान के बहुत करीब है और अफगानिस्तान से अमेरिका बाहर निकल रहा है और अफगानिस्तान में तालिबान का शासन आएगा, इस बात की संभावना बढ़ गई है। भारत सरकार ने अभी हाल ही में जम्मू कश्मीर की चौदह राजनीतिक नेताओं को बोला कि आप आके दिल्ली में हमसे बात कीजिए। तो इससे क्या पता चलता है, जिन लोगों को अभी कुछ समय पहले गुपकार गैंग के नाम से अपमानित किया जा रहा था कि ये देश के दुश्मन है, उन्हीं को अब चर्चा के लिए बुलाया जा रहा है। तो नया कश्मीर बनाने के प्रयासों में अब डायरेक्शन चेंज किया जा रहा है। कोशिश की गई थी कि अपनी पार्टी नाम की एक नई party district development council election से खड़ी कर दी जाए, लेकिन वो इतना कुछ ज़्यादा हासिल नहीं कर पाए, तो सरकार को भी समझ में आ गया। भारत के जो हमारे विदेश मंत्री हैं एस जयशंकर, बड़े क्यूट इंसान हैं, दुनिया भर में घूमते रहते हैं, बहुत मेहनत कर रहे हैं दुनिया को कन्विंस करने के लिए कि Kashmir is purely an internal issue. लेकिन उनकी किस्मत ऐसी है कि वो जितना ये फैलाते हैं कि Kashmir is an internal issue, उतना ज़्यादा दुनिया भर के जो सांसद हैं वो कश्मीर पे चर्चा कर रहे हैं। अमेरिका, यूरोपियन यूनियन, यूके और नॉर्डिक कंट्रीज में लगातार कश्मीर पे बातें हुई हैं। यहाँ तक कि संयुक्त राष्ट्र की सुरक्षा, देखिए दोस्तों ये तो फैक्ट्स है ना, ये जो चीज़ें बता रही हैं सुहासिनी इसमें वो फैक्ट्स बता रही हैं जो भारत के सभी अखबारों में मुख्य पृष्ठ पे छपे हैं, तो ऐसा तो नहीं कि मन से बना के बता रही हैं। तो ये फैक्ट्स आपको कहीं ना कहीं काम आ सकते हैं, एग्जाम में ध्यान रखिएगा। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में जहां 1971 के बाद कश्मीर पे कभी बात तक नहीं होती थी, 2019 के बाद तीन बार औपचारिक रूप से बात हो गई। तो ये बिल्कुल साफ है कि जब से चाइना घुसा है एलएसी में, हमारे ईस्टर्न लद्दाख में, तब से भारत और पाकिस्तान के बैक चैनल टॉक्स तो चालू हो गए हैं और दोनों ने ही अपना अपना बहुत ही तलखी वाला रवैया जो था, गुस्से वाला एग्रेशन का, उसको थोड़ा ठंडा कर दिया है। पाकिस्तान पहले बोलता था कि आर्टिकल 370 को हम मानते ही नहीं, अब वो बोलता है कि आर्टिकल 370 को फिर से रीइंस्टेट कर दो, तो मतलब वो भी ठंडा तो हो ही गया है, क्योंकि उसको भी डर है कि मेरी ब्लैक लिस्टिंग अगर फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स से होगी तो आज उसके पास पैसा नहीं है, कल तो मतलब पैसा भी नहीं है और ऊपर से ब्लैक लिस्टेड है ना, फिर बहुत दिक्कत हो जाएगी। कहीं ना कहीं अमेरिका का दबाव इस पूरी परिस्थिति पे बहुत ही स्पष्ट हो चुका है। अमेरिका चाहता है कि वो 11 सितंबर 2021 के पहले अफगानिस्तान छोड़े, तब तक कोई दूसरा बड़ा उसको झगड़ा नहीं चाहिए। और पर्दे के पीछे सऊदी अरब, कतर और यूनाइटेड अरब एमिरेट की तरफ से भी कहीं ना कहीं एक जेंटल पुश दोनों देशों को दिया जा रहा है। यूएई ने तो खुल के बोल ही दिया था ना कि हम मीडिएट कर रहे हैं इस मामले में, तो मतलब बाहरी ताकतें मीडिएट तो कर ही रही हैं। दूसरा ये खबर भी निकली है कि भारत जिसने तालिबान से सारे रिश्ते तोड़ लिए थे, उसने दोहा कतर में तालिबान के साथ बातचीत शुरू की है, मतलब वो भी समझता है कि अफगानिस्तान में सत्ता तो तालिबान की कहीं ना कहीं आएगी। अब एक बहुत बड़ा परिवर्तन ये हुआ है कि वैश्विक रूप से जो बाइडन का अमेरिका सीधे सीधे चाइना से भिड़ रहा है और वो India को बोल रहा है कि तुम इंडो पैसिफिक में मुझसे हाथ मिला लो। भारत की प्रॉब्लम क्या हो गई इसमें, इंडो पैसिफिक यानी पूर्व, जबकि भारत जाना चाहता है पाकिस्तान और अक्साई चीन यानी कि पश्चिम की तरफ, तो ये पश्चिम वर्सेस पूर्व का जो झगड़ा हो गया है, भारत की पूरी स्ट्रेटजी बाइडेन ने रीओरिएंट करवा दी, ऐसा सुहासिनी हैदर को लग रहा है। तो 2019 का जो निर्णय था, बदली हुई वैश्विक पॉलिटिकल परिस्थिति के साथ वो फिट नहीं बैठ रहा है। तो समझ में आ गया आपको? इसको फटाफट दो तीन पॉइंट में समराइज कर दीजिए। कितने लोग कश्मीर कभी घूम कर आए बताइए प्यारे दोस्तों, कैसा रहा अनुभव? हमारी चार प्लेलिस्टें हमने आपके लिए बनाई हैं, ये चारों आपने देखी हैं, ये सभी बड़े प्यारे प्यारे लेक्चर्स से परिपूर्ण हैं, इन्हें पढ़िए, ये आप ही के आईएएस की तैयारी के लिए। आज का चौथा एडिट तैयार है, एक ऐसा एडिट जो बहुत बहुत बड़ा मुद्दा उठाता है, जीएस वन टू फोर और एसए के लिए यूजफुल होगा। Gender digital gap has to end. देखिए जेंडर डिजिटल गैप का क्या मतलब होता है? बहुत सीधा मतलब होता है। आप अगर हमारा ये वीडियो देख रहे हैं और कमेंट थ्रेड देख रहे हैं तो आप ये देखिए कि बॉय गर्ल रेशियो क्या है। आपको मिलेगा नाइन्टी इज टू टेन या ninety five is to five या एट्टी इज टू ट्वेंटी या सेवेंटी इज टू थर्टी. उसी तरह किसी भी चैनल पे चले जाइए, लाइव चैट देख लीजिए, उसमें बॉय गर्ल रेशियो देखिए। इंटरनेट पे भारत में अगर 100 पुरुष हैं तो 10 महिलाएं, 15 महिलाएं, 20 महिलाएं होंगी। मतलब लड़कियों और महिलाओं को इंटरनेट का या तो एक्सेस ही नहीं है, या उनके पास मोबाइल फोन ही नहीं है, या उनको किसी ने ट्रेन ही नहीं किया है, या खराब व्यवहार के चलते वो इंटरनेट पे आती नहीं है। इसको कहते हैं जेंडर डिजिटल गैप। एक और हम बोलते हैं कि हमें डिजिटल इंडिया बनाना है, अगर महिलाएँ ही नहीं आ रही हैं डिजिटल मीडियम में तो ये तो मेल फीमेल इनइक्वालिटी को बढ़ाने की बात करेगा। क्या आपको बैकग्राउंड समझ में आया? तो पैंडेमिक ने यह साबित कर दिया कि जिनके पास टेक्नोलॉजी होगी वो आगे बढ़ेंगे, नहीं होगी वो पीछे जाएँगे, क्योंकि पूरी शिक्षा और स्वास्थ्य केयर डिजिटल होता चला जा रहा है। सबसे खराब परिस्थिति दुनिया में हो गई महिलाओं की और लड़कियों की, क्योंकि उनको तो पैंडेमिक आने के पहले भी इंटरनेट तक पहुंच बहुत कम होती थी। जो global system for mobile communication है वो बोलता है कि कम आय वाले दुनिया के देशों में लगभग 39 करोड़ महिलाओं के पास इंटरनेट का एक्सेस ही नहीं है, और इसमें से आधी दक्षिण एशिया की है, और केवल पैंसठ प्रतिशत महिलाओं के पास मोबाइल फोन है। सोचो तो 35% महिलाएं तो मोबाइल फोन ही नहीं है, तो अगर उनको आज भारत में वैक्सीनेशन भी करवाना होता तो आप बताएँ कोविन प्लेटफॉर्म कैसे यूज करती। भारत में केवल 15% महिलाएँ इंटरनेट यूज करती हैं। साथियों बहुत शांति से ठंडे दिमाग से सोचना, भारत में 85% women and girls have no access to internet. तो आप अधिकारों की समानता की क्या बात कर रहे हैं, वो तो कभी होनी ही नहीं है। तो इस वजह से महिलाएँ हर क्षेत्र में अब पिछड़ गई हैं बहुत भयंकर, और ये स्वीकार्य नहीं है, ऐसा इन दोनों ऑथर्स का कहना है जो यूनाइटेड नेशन से जुड़े हुए हैं। फिर वो कहते हैं कि इसी वजह से आज की तारीख में भारत में पुरुषों का वैक्सीनेशन महिलाओं से 17% ज़्यादा हो गया, क्योंकि एक्सेस ही नहीं महिलाओं को। परिवारों के भीतर अगर एक ही मोबाइल फ़ोन है या एक ही लैपटॉप है तो इस बात की संभावना ज़्यादा है कि लड़कियों को तो वो यूज़ करने को मिलेगा नहीं। एक और कारण भारत जैसे देशों में ये होता है कि जो पुरुष होते हैं, फादर हो गए, सन हो गए, ब्रदर हो गए, उन्हें बड़ा डर लगता है कि अगर लड़कियों के हाथ में मोबाइल और लैपटॉप आ गया तो कल को तो वो बहुत सारी पैट्रियार्कल सोसाइटी के बिलीफ्स पे सीधे सीधे सवाल उठाएंगी, तो वो चाहते ही नहीं कि स्थिति बदले। बट इस वजह से अब लड़कियां मुख्य धारा से बाहर होती जा रही हैं। फेमिनिज्म का मतलब सिर्फ विमेन अधिकार नहीं, लेकिन समावेशन होता है, लोकतंत्र होता है, पारदर्शिता होता है और सभी के लिए समान अवसर। फेमटेक का मतलब होता है फेमिनिस्ट टेक्नोलॉजी। आपने एडटेक सुना होगा, एजुकेशन टेक्नोलॉजी। फेमटेक यानी फेमिनिस्ट टेक्नोलॉजी, उसका मतलब सबको साथ लेके चलो। तो यूएन विमेन नाम का जो इनका संस्थान है वो यही कह रहा है कि सारी कंपनियां इस बात के लिए एग्री करें कि हम भविष्य में मेल्स फीमेल सबको इक्वल एक्सेस हिसाब से प्रोडक्ट्स और सर्विसेज बनाएंगे। फिर वो कोशिश कर रहा है ये यूएन विमेन संगठन जो है कि 2026 तक ज़्यादा से ज़्यादा लड़कियों और महिलाओं को स्टेम COURSES में एनरोलमेंट करवाए, साइंस, टेक्नोलॉजी, इंजीनियरिंग, मैथमेटिक्स, तभी तो digital divide में प्रोडक्ट कम बनना शुरू होंगे। आज की technologies are created by man for man, use by man. इस वजह से वो महिलाओं को अपील भी नहीं कर पाती। जीएसएमए कहता है कि अगर आपने ये पूरा जेंडर गैप क्लोज किया तो दुनिया भर का जीडीपी बढ़ेगा और भारत जैसे देश में तो जीडीपी बहुत तेजी से बढ़ेगा। आज की तारीख में जितने भी ऐप्स होते हैं वो नॉर्मली यंग लड़के या यंग आदमियों के लिए होते हैं, महिलाओं के हिसाब से ना तो ऐप्स उतने बनाए जाते हैं, लेकिन बनाने की आवश्यकता है और ये स्वीकार्य नहीं है। इतना भयंकर अन्याय, जेंडर डिजिटल गैप, जहां भारत की केवल 15% महिलाएं आज की तारीख में इंटरनेट यूज कर रही हैं, दिस हैज टू चेंज। समझ में आ गया आपको? समराइज कीजिए कमेंट थ्रेड में, और क्या आप एग्री करते हैं इस बात से, बताइएगा। प्यारे साथियों, आज के हमारे इन्फोग्राफिक्स में कोविड का ये स्टेटस चेक इसने दिया है कि किस तरह से अलग-अलग देशों में नंबर ऑफ केसेस कितने चल रहे हैं, क्यूमुलेटिव केस लोड। तो आप देख रहे हैं India, US, ब्राजील ये सब एकदम आगे चल रहे हैं। उसके अलावा मौतों में आपको दिखेगा ब्राजील, India, US ये आगे चल रहे हैं और वैक्सीनेशन का प्लॉट भी आपके सामने है। तो ये continuous day to day tracking चल रही है। अब आप ये देखेंगे कि कल भारत जो है दुनिया का दूसरा देश बन गया अमेरिका के बाद, जहां 3 करोड़ से ज़्यादा केसेस हो चुके हैं। और ये तो ऑफिशियल रिकॉर्ड है, अनऑफिशियल ये नंबर इससे कहीं ज़्यादा हो सकता है। उस बात को लेकर इकोनॉमिस्ट पत्रिका ने अनुमान लगाया था 5 से 10 गुना होगा। अ, हमारे, अ, हेल्थ मिनिस्टर डॉक्टर हर्षवर्धन ने उस रिपोर्ट को रिजेक्ट किया है। सीसीआई जो है भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग, कंपटीशन कमीशन ऑफ India, उसने फिर से गूगल के खिलाफ एक कंपटीशन की जांच बिठा दी है। इससे पहले भी एक बैठी थी और ये उसकी दूसरी बैठी। दुनिया भर में गूगल के साथ ये प्रॉब्लम तो है।
चाइना के 100 साल जो हैं कम्युनिस्ट पार्टी के जुलाई में पूरे हो गए हैं और शी जिनपिंग को भगवान बना के दुनिया को परोसने की जो कोशिश है चाइना काफ़ी समय से कर रहा है और इस बार तो वो और ज़्यादा करेगा। 100 years of the Communist Party in July 2021। प्यारे साथियों, अमेरिका में जो बाइडन को बहुत बड़ा झटका लगा है और वहाँ की संसद ने, जिसमें कांग्रेस जिसको कहते हैं, जिसके अंदर सेनेट और हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव होता है, एक बहुत बड़ा राइट्स लेजिस्लेशन 50-50 से सेनेट में ब्लॉक हो गया फॉर द पीपल एक्ट। तो ये जो बाइडन के लिए लेजिस्लेटिव झटका है। एसोसिएशन ऑफ डेमोक्रेटिक रिफॉर्म का कहना है कि बीजेपी को टोटल डोनेशंस का छिहत्तर प्रतिशत मिलता रहा है। और ये चाइना और भारत की खबर है, ये खबर अच्छी नहीं है। चाइना लगातार पूरी एलएसी को गरमा रहा है और जयशंकर साहब ने उस पर कड़ी आपत्ति दर्ज की है। उस पर चाइना ने कहा है कि हम अपनी तरफ कर रहे हैं जो भी कर रहे हैं और हम कुछ भी गलत नहीं कर रहे हैं। तो इसका मतलब ये है दोस्तों कि आने वाले समय में एलएसी का मुद्दा भारत को नज़र बनाए रखनी होगी। हमारे COURSES के साथ ज़रूर जुड़िएगा। 6 जुलाई से एसएनटी क्रैकर आ रहा है और 8 जुलाई से Economy Cracker. आई होप आपको इन COURSES में मज़ा आएगा और आप हमारे समय लंबे समय तक जुड़े रहेंगे। आज के लिए इतना ही। अब कल आपसे भेंट होगी। सेशन को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। नमस्कार, जय हिंद।